कैसे हो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरी चैनल के ऊपर। दोस्तों पहली बार इस चैनल पे आए हो तो सब्सक्राइब कर लो और बेल बटन यूज़ कर लो ताकि आने वाले कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो जाए और पैसे कमाने का कोई भी मौका आप गंवा ना दो। अगर आपको भी आपके कोई स्टॉक के ऊपर कोई भी क्वेरी पूछना है या कोई भी डाउट है आपको, तो यहाँ पर एवरी वेडनेसडे को एंड सैटरडे या तो संडे को वीक में दो बार हम लाइव सेशन करते हैं। आप यहाँ पर आइए, अपने क्वेश्चन पूछिए, मैं ज़रूर से आप लोगों को गाइड करूँगा। अभी आप लोगों को व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम में भी जुड़ना है तो डिस्क्रिप्शन में दोनों का लिंक अवेलेबल है, उसके ऊपर क्लिक करते ही आप हमारे साथ जुड़ जाओगे। तो मैंने आपको कई बार आप लोगों को सजेशन दिया था समवेयर अराउंड जब ये 620 के आसपास भी स्टॉक्स मूव हो, देखो जब मेरे को आप लोग बोलते हो ना, उसका बेस्ट एग्जांपल आरती ड्रग है। जब भी ये स्टॉक, ये देखो आप, स्टॉक 120 रुपीज़ से लेके कितना चला गया था, 1000 रुपीज़ पे चला गया था। उस टाइम पे भी लोग मुझे पूछ रहे थे कि क्या सर इस स्टॉक के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, और हर एक बार मैंने ना बोला था कि भाई इतना बढ़ जाने के बाद कोई स्टॉक के अंदर इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए, क्योंकि बड़े लोग उस टाइम पे अपना माल खाली करते हैं और फिर आपको माल दे देते हैं, ठीक है। सो ऐसी गलतियां नहीं करनी चाहिए, ये बड़े लोगों की स्ट्रेटेजी होती है, ठीक है। और यही स्ट्रेटेजी से मैं भी काम करता हूँ, इसीलिए मेरी एडवाइस इतनी एक्यूरेट आपको देखने को मिलती है। तो अभी भी हाँ, अभी यहाँ पर जिस तरह के चार्ट के स्ट्रक्चर मुझे दिखाई दे रहे हैं, मंथली टाइम फ्रेम पे नो डाउट स्टॉक के अंदर काफ़ी ज़्यादा करेक्शन ऑलमोस्ट हो चुके हैं, ठीक है। तो मैं आपको क्या सजेशन दे रहा हूँ, अब वीकली टाइम फ्रेम का चार्ट का स्ट्रक्चर मैं देखता हूँ कितना ज़्यादा टाइम पास हो चुका है इस स्टॉक के अंदर, और अब जिस तरह से इस चार्ट के स्ट्रक्चर मुझे दिखाई दे रहे हैं, मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ से ये स्टॉक के अंदर बाउंस हमें देखने को मिल सकता है, ठीक है। सो जो बहुत ही अग्रेसिव कैटेगरी के लोग हैं, जो बहुत ही अग्रेसिव कैटेगरी के लोग हैं, वो 50% क्वांटिटी, 50% क्वांटिटी करंट मार्केट प्राइस पर ही ले लो 525 के ऊपर, ठीक है। और जो थोड़े कंजर्वेटिव कैटेगरी के लोग हैं उनको मैं सजेशन दे रहा हूं कि आपको 50% क्वांटिटी लेना है 517 रुपीज से लेके 510 रुपीज के बीच में। तो ये हो गया 50% क्वांटिटी का बाइंग, और बाकी का 50% क्वांटिटी सब लोगों को बाय करना है, जो भी अग्रेसिव हो या कंजर्वेटिव खिलाड़ी हो उनको बाय करना है 500 रुपीज से लेके 490 रुपीज के बीच में, 500 रुपीज से लेके 490 रुपीज के बीच में। और फिर क्लोजिंग बेसिस के ऊपर आपको एक स्टॉप लॉस मेंटेन करना है 480 रुपीज का, 480 रुपीज का। सो, अब आरती ड्रग के अंदर मेरा व्यू ऐसा बन रहा है और जिस तरह के चार्ट के अंदर कंसोलिडेशन फेज यहाँ पर खत्म होता हुआ मुझे दिखाई दे रहा है, तो उस हिसाब से किसी को भी बाइंग करना हो इस स्टॉक के अंदर तो आप जरूर से कर सकते हो। और कंसोलिडेशन फेज हो जाने के बाद, टाइम करेक्शन हो जाने के बाद किसी को अब काम करना हो तो आप जरूर से कर सकते हो, ये मेरी एडवाइस है। और जो एलोकेशन के साथ आपको बताया है उसी एलोकेशन के साथ आप लोग काम कीजिएगा। इमीडिएट टारगेट 580, 590 तक के आपको टारगेट देखने को मिल सकते हैं। और स्टॉक के अंदर और भी मोमेंटम प्ले होता हुआ हमें दिखाई दिया तो 640 तक भी ये स्टॉक्स आसानी से जाता हुआ हमें दिखाई दे सकता है। सो टाइम करेक्शन खत्म हो चुका है ये स्टॉक के अंदर। सो किसी को भी काम करना हो तो ज़रूर से मैंने जिस तरह से स्टॉप लॉस बताया है, जिस तरह से अलोकेशन बताया है, उसी हिसाब से किसी को भी काम करना हो तो आप ज़रूर से काम कर सकते हो।
मैं जो भी एनालिसिस कर रहा हूँ उसका डेमो लेक्चर का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला गया है, वो वीडियो देखिए, नॉलेज एक्वायर कीजिए, फिर काम कीजिए। कोई भी एक मेंटर चूज कीजिए, सीखिए और सीखने के बाद काम कीजिए।